Hello, Neat Candidates! कनाटका स्टेट की तरफ से एक न्यू नोटिस आया है ये नोटिस BDS के स्ट्रे वेकंसी राउंड के रिगार्डिंग है यसी कि मैंने आपको पहले रिगार्डिंग है कि कनाटका की तरफ से एक नोटिस आया था जिसमें उन्होंने क्लियर किया था कि वेडियस का जो स्ट्रे वेकंसी का राउंड का जो शेड्यूल है वो जो MCC All India के जो डेंटल का जो राउंड है उसके बाद होगा तो अब इसके रिगार्डिंग एक न्यू अपडेट आ चुका है तो इसमें आप लोग अपने अपने च्वाइस फिलिंग स्टार्ट कर सकते हैं 18 अक्टूबर से लेके 20 अक्टूबर अप्टू 2 पियंग तक तो जो भी ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनको कोई भी मेडिकल या डेंडल की सीट अलॉट नहीं हुई है तो वो लोग इस राउंड के लिए अलिजिबल हैं और वो उसमें fresh choice फिलिंग कर सकते हैं जो भी options उन्होंने पहले के राउंड में enter किये थे वो null and void माने जाएंगे तो आपको इसमें fresh choice फिलिंग करनी है जो candidate ऐसे हैं जो पहले register नहीं कर पाए थे कनाटका स्टेट की counseling में वह आप लोग उसमें fresh registration कर सकते हैं और यह registration 17 October से start होगा 2 p.m. से इसका जो last rate है registration का वो है 19 October up to 8 a.m. उसके बाद आप अपने options को enter कर पाएंगे लेकिन options को enter करने से पहले आपको एक verification slip को download करना होगा उसके बाद आप लोग choice filling कर पाएंगे तो यह आपको जो choice filling है वो 20 October 2 p.m. से पहले पहले करनी है और इस round का जो result है वो 21st October को आ जाएगा after 4 p.m. तो result आने के बाद आप लोगों को जो है अपने login करना है और वहाँ से एक चलान download करना है तो जो भी candidates ऐसे होंगे जिनको इस round भी seat a lot होगी उनको एक चलान download करना होगा जो कि आप online ही करेंगे अपने login करते हुए और अपना जो fee है वो pay करेंगे तो यह जो आपको करना है यह 25 October से लेकर 26 October के बीच में करना है और fee pay करने के बाद आपको अपना allotment letter या admission जो order है वो download करना होगा और अपने-पने colleges में report करना है before 27 October 5.30 p.m. से पहले तो यह पूरा schedule है जो यह राउंड online होगा कोई offline नहीं होने वाला है तो अप लोगों को इसमें choice filling करने है 18-20 October जैसे कि मैंने बताया तो पूरा schedule आ चुका है तो जो भी candidates हैसे थे जो पहले registration नहीं कर पाया थे और अभी भी वो लोग 23 session में admission लेने कर देख रहे हैं तो वो BDS course में admission ले सकते हैं इसके लिए fresh registration भी open होने वाली है यानि कि कल से open हो जाएगी तो आपको इसके लिए 3 days मिलेंगे 17 October 18 October लेकिन 19 October 8 AM तक ही registration open रहेगी उसके बाद नहीं अगर फिर भी कोई query हो आपकी तो आप मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हैं thank you करेंगे और इसके बाद college को रिपोर्ट करेंगे 38 September से पहले 530 PM यानि का इसको जो लास्ट एट है admission का वो 3rd September 530 PM है यह पूरा मैंने आपको schedule बताया है इसके लावा को भी query हो तो आप मुझे comment box में comment करके पोच सकते हैं thank you